जय श्रीमन नारायण दोस्तों, एक बार आपका फिर से स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कि अच्छा समय आने से पहले मिलते हैं हमें दस संकेत और इसका अर्थ होता है कि साक्षात लक्ष्मी हमारे घर आने वाली हैं। धनवान कौन नहीं होना चाहता, धन की देवी लक्ष्मी की कृपा से ही धन की प्राप्ति होती है और ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भी ऐसे दस शुभ संकेत मिलते हैं जिससे ये पता चलता है कि आपके घर में महालक्ष्मी जी का आगमन होगा और आपको अपार धन मिलेगा। इससे आप अच्छा समय आने का संकेत भी मान सकते हैं। तो इन्हीं संकेतों में सबसे पहला संकेत जान लेते हैं कि अचानक से अगर आपके घर में काले रंग की चींटियां आकर गोला बनाकर कुछ खाने लगे तो समझ लें कि आपके घर में महालक्ष्मी जी का आगमन होने वाला है और आपको अपार धन मिलने वाला है। ऐसे में उन चींटियों को भगाएं नहीं बल्कि उनको नमस्कार करें, उन्हें शक्कर मिला हुआ आटा खिलाएं, ये बहुत ही शुभ माना जाता है। तो चलिए दूसरा संकेत जान लेते हैं। यदि आपके घर में कोई चिड़िया आकर घोंसला बना ले तो ये बहुत ही शुभ संकेत माना गया है। आप मान लें कि आपके घर में महालक्ष्मी जी का आगमन होने वाला है। ऐसे में चिड़िए के घोंसले को हटाएं नहीं बल्कि उनके दाने पानी का इंतज़ाम करें, उनको अपने घर में सुरक्षित रखें। तो चलिए तीसरा संकेत जान लेते हैं। यदि घर में अचानक से तीन छिपकलियां आपको एक ही स्थान पर दिखाई दें तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। ये माँ लक्ष्मी जी के आने का संकेत है। ये भी कहते हैं कि यदि छिपकलियां एक दूसरे का पीछा करते हुए दौड़ती हुई दीवार पर दिखाई दें तो ये भी घर की उन्नति का संकेत माना जाता है। दीपावली के दिन अगर तुलसी के पौधे में छिपकली का दिखाई देना तो ये तो बहुत ही अत्यंत ही शुभ माना जाता है और ये अपार धन मिलने का संकेत होता है। तो इन संकेतों को आप ध्यान से सुन लें। ये संकेत आपको कभी भी कहीं भी दिखाई दे सकते हैं और इन्हीं संकेतों का अर्थ यही होता है कि माँ लक्ष्मी जी आपके घर में अब आने वाली हैं। चौथा संकेत जान लेते हैं। यदि आपकी दाहिनी हथेली में लगातार खुजली हो रही है तो ये भी धन प्राप्ति का शुभ संकेत माना जाता है। पांचवा संकेत है, यदि आपके सपने में झाड़ू, उल्लू, घड़ा, बांसुरी, हाथी, नेवला, शंख, छिपकली, तारा, सांप, गुलाब ये सब दिखाई दें तो ये भी धन प्राप्ति का संकेत माना जाता है। अक्सर हमें सपने में ये चीज़ें दिखती हैं पर हमें इनके बारे में ज्ञान नहीं होता कि इनका क्या मतलब है। तो ये जान लें कि झाड़ू, उल्लू, घड़ा ये सब अगर आपको अपने सपने में दिखें तो ये धन प्राप्ति का ही संकेत माना जाता है और ये सपने बहुत ही अच्छे माने जाते हैं। छठा संकेत जान लेते हैं कि ऐसा कहा जाता है कि सुबह उठते ही अगर आपको शंख की आवाज़ सुनाई दे और ये आवाज़ आपको शाम को भी सुनाई दे तो ये माँ लक्ष्मी के आगमन का संकेत होता है। ऐसे भी शंख की जो आवाज़ होती है, जो ध्वनि होती है, वो मन में, दिल में बहुत ही पॉजिटिविटी, सकारात्मकता लेकर के आती है। तो ये आवाज़ सुनना भी बहुत शुभ होता है। और ऐसे भी अगर आपको अचानक से सुनाई दे जाए सुबह शाम, तो जैसा कि मैंने कहा कि ये भी माँ लक्ष्मी के आने का संकेत होता है। सातवां संकेत जान लीजिए, यदि आपको घर से बाहर जाते समय गन्ना दिखाई दे तो ये भी धन प्राप्ति का संकेत होता है। अगर आपको कोई दिखाई दे कि गन्ना लेकर के जा रहा है या फिर कोई गाड़ी में या ट्रक में भी अगर गन्ने जा रहे हैं तो ये भी धन प्राप्ति का संकेत आपको होता है। चलिए आठवां संकेत जान लेते हैं। माँ लक्ष्मी जी का जो वाहन होता है वो उल्लू होता है और आपको अगर अपने घर के बाहर बहुत दिनों से दिखाई दे रहा है तो मान लीजिए कि आपके घर पर माँ लक्ष्मी का आगमन हो चुका है और आपको जल्दी ही अपार धन की प्राप्ति होगी। उल्लू का दिखना और वो भी बार बार दिखना बहुत ही शुभ संकेत होता है। चलिए नौवां संकेत जान लेते हैं। यदि आप किसी काम से कहीं बाहर जा रहे हो और रास्ते में आपको कोई कुत्ता अपने मुंह में खाने वाली कोई शाकाहारी चीज़ या फिर रोटी लेकर के आता हुआ दिखाई दे तो ये भी इस बात की ओर संकेत करता है कि आपको कहीं से धन लाभ होने वाला है। दसवां और आखिरी संकेत जान लेते हैं कि यदि आपको सुबह सुबह घर से बाहर निकलते ही कोई झाड़ू लगाता हुआ दिखाई दे और ऐसा कई लगातार कई दिनों से आपको दिख रहा है और ऐसा कई दिनों से आप देख रहे हैं तो समझ लें कि आप बहुत जल्दी ही धनवान बनने वाले हैं। तो ये थे वो दस संकेत जो कि आपको बताते हैं और जिनका मतलब है कि साक्षात लक्ष्मी आपके घर आने वाली है। तो जब भी आपको ये संकेत मिले तो आप इग्नोर ना करें, नज़रअंदाज ना करें और इस संकेतों से तुरंत समझ जाएं कि अब आपके अच्छे दिन आने वाले हैं। ये जानकारी यहीं तक ही, उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दे, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दे, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि समय समय पर आपके पास हमारी नई नई वीडियोस, नई नई जानकारियाँ इसी तरीके से पहुंचती रहें। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों।